वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं ज्योग्राफी के तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके वनडे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, बैंक, एसएससी, रेलवे, साथ ही साथ आपके स्टेट पीसीएस के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप एमपीपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप यूपीपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बीपीएससी, यूकेपीएससी, आरपीएससी, किसी भी स्टेट पीसीएस की अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ज्योग्राफी के ये टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम पढ़ेंगे अंडमान निकोबार के पर्वत शिखर, उसके बाद हम देखेंगे भारत के आठ प्रमुख वनस्पति क्षेत्र, उसके बाद हम पढ़ेंगे भारत के प्रमुख वानिकी शोध संस्थान। तीनों ही टॉपिक महत्वपूर्ण हैं, ध्यान से वीडियो को देखिएगा, जो भी आपको याद ना हो उसको आप नोट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं अंडमान निकोबार के पर्वत शिखर। अंडमान निकोबार में कुछ पर्वत शिखर हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे सैंडल पीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया और इसकी अवस्थिति यूपीपीसीएस विशेष तौर पर पूछता है। तो जैसे माउंट हैरियट है, माउंट हैरियट कहाँ पर है? दक्षिणी अंडमान में है। अंडमान निकोबार को भाग बांटा गया है उत्तरी अंडमान और दक्षिणी अंडमान और मध्य अंडमान में। तो अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग शिखर, उच्च शिखर हैं जिनको हम पढ़ने वाले हैं। तो माउंट हैरियट दक्षिणी अंडमान में है, तीन सौ तिरासी मीटर इसकी ऊंचाई है। माउंट थुलियर ये ग्रेट निकोबार में है, छः सौ बयालीस मीटर इसकी ऊंचाई है। इसके बाद सैडल पीक उत्तरी अंडमान में है और ये सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर है, सात सौ बत्तीस मीटर ऊंचाई पर। माउंट डियोवोली ये कहाँ पर है? मध्य अंडमान में है, पाँच सौ पंद्रह मीटर इसकी ऊंचाई है। माउंट कोयोबो ये दक्षिणी अंडमान में है और चार सौ साठ मीटर इसकी ऊंचाई है। अच्छा, आपको ये नाम भी याद रखने हैं कि ये है कहाँ पर, क्योंकि हो सकता है आपको अंडमान का क्षेत्र ना पूछा जाए, सीधे अंडमान निकोबार दिया जाए ऑप्शन में, तो वो भी आप टिक कर सकते हैं। आपको दे देंगे जैसे कि तमिलनाडु, केरल, अंडमान निकोबार, अरुणाचल प्रदेश, चार ऑप्शन मिल गए तो अरुणाचल प्रदेश आपको नहीं जाना है, तमिलनाडु भी नहीं जाना है, केरल भी नहीं जाना है, अंडमान निकोबार टिक करना है। तो इनके नाम जैसे सैंडल पीक, माउंट थुडियर, ये सारे पूछे गए एग्जाम में, तो इनको याद रखिएगा। इसके बाद भारत में आठ प्रमुख वनस्पति क्षेत्र हैं, इनके बारे में जानते हैं। पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र, यहाँ पर वनस्पतियाँ काफ़ी पाई जाती हैं और इसका क्षेत्र जो है, इसका विस्तार है कश्मीर से कुमायूं तक। यहाँ पर कौन-कौन सी वनस्पति मिलती हैं? तो शीतोष्ण कटिबंधीय भाग, चीड़, देवदार, शंकुधारी के वृक्ष, चौड़ी पत्ती वाले शीतोष्ण वृक्ष जो वृक्ष हैं वो इस क्षेत्र में मिलते हैं, पश्चिमी हिमालय क्षेत्र मतलब कश्मीर से कुमायूं तक में। और अल्पाइन क्षेत्र भी यहाँ पाया जाता है जिसमें देवदार के श्वेत भोज वृक्ष और सदाबहार वृक्ष मिलते हैं। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है शंकुधारी वृक्षों का क्षेत्र कौन सा है, शंकुधारी वृक्ष किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? पश्चिमी हिमालय में, पूर्वी हिमालय में, असम के क्षेत्र में, सिंधु के मैदान में। तो याद रखना है पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में शंकुधारी वृक्ष, देवदार, चीड़, चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष ये मिलते हैं। पूर्वी हिमालय का क्षेत्र ये कहाँ पर है? तो पूर्वोत्तर भारत में सिक्किम से पूर्व दार्जिलिंग तक का जो क्षेत्र है वो पूर्वी हिमालय क्षेत्र कहलाएगा।
शीतोष्ण क्षेत्र, यहाँ पर ओक, जायफल, द्विफल, बड़े फूल वाले सदाबहार वृक्ष और छोटी बेत वाले जंगल पाए जाते हैं। तो ये फूल, पत्ती, फल जो हैं, वृक्षों के नाम याद रखने हैं कि कौन से वृक्ष किस क्षेत्र में पाए जाते हैं। असम का क्षेत्र ब्रह्मपुत्र और सुरमा घाटियों के बीच का जो क्षेत्र है वो असम का क्षेत्र कहलाता है। और इसमें कौन कौन से वृक्ष हैं? इसमें सदाबहार जंगल और बीच बीच में घने बांसों और लंबी घासों के झुरमुट पाए जाते हैं। सिंधु का मैदानी क्षेत्र, अब ये कहाँ तक विस्तारित है? पंजाब में, पश्चिमी राजस्थान में कुछ पड़ेगा और कुछ उत्तरी गुजरात के मैदान में। ये क्षेत्र शुष्क और गर्म है। अब राजस्थान का क्षेत्र तो शुष्क ही है, गर्म भी है, रेतीला क्षेत्र है। और अब रेतीले क्षेत्र में ज़्यादा तो वृक्ष होंगे नहीं, कौन से वृक्ष होंगे जिनको पानी की कम आवश्यकता होगी? तो कटीले वन और झाड़ियाँ मिलती हैं, जैसे नागफनी का पौधा हुआ, तो ये सारे वृक्ष यहाँ पर पाए जाते हैं। गंगा का मैदानी क्षेत्र, कछारी मैदान जो है वो गंगा का मैदानी क्षेत्र कहलाता है। इसमें गेहूँ, चावल और गन्ने की खेती अच्छी होती है। जैसे उत्तर प्रदेश में ये एरिया पड़ेगा, उत्तर प्रदेश इस क्षेत्र में आता है और यहाँ गेहूँ, चावल, गन्ने की अच्छी फसल होती है। इसके बाद दक्कन का क्षेत्र, भारतीय जो प्रायद्वीप है उसकी समग्र भूमि दक्कन क्षेत्र कहलाती है। इसमें पतझड़ वाले वृक्षों के जंगल से लेकर तरह तरह की जंगली झाड़ियों के वन पाए जाते हैं। मालाबार का क्षेत्र, प्रायद्वीपीय तट का जो है हमारा जो हिस्सा है प्रायद्वीप, ये मालाबार तट कहलाता है। घने जंगल के अलावा यहाँ पर व्यापारिक फसलें पाई जाती हैं, जैसे कि केरल है, नारियल नारियल की फसल केरल कर्नाटक में अच्छी होती है। काली मिर्च केरल में अच्छी होती है। मसाले वगैरह, सुपारी, काफ़ी, चाय, ये भी केरल कर्नाटक में अच्छे होते हैं। रबड़, काजू, ये साउथ में ही केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु में अच्छी फसल होती है इनकी। तो ये मालाबार क्षेत्र हो गया। अंडमान क्षेत्र, ये भी वनस्पति क्षेत्र है। अंडमान द्वीप में इसका विस्तार है और इसमें सदाबहार, अर्ध सदाबहार, कक्ष वनस्पति, समुद्र तटीय अपलाबी जंगलों की अधिकता पाई जाती है। तो ये जो वनों के प्रकार हैं अंडमान क्षेत्र में। अब इनके नाम भी याद रखने हैं कि वनस्पति क्षेत्र में कौन-कौन से क्षेत्र हैं। ये एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से वनस्पति क्षेत्र नहीं है। तो पश्चिमी हिमालय, पूर्वी हिमालय, असम का क्षेत्र, सिंधु का मैदानी क्षेत्र, गंगा का मैदानी क्षेत्र, दक्कन क्षेत्र, मालाबार क्षेत्र और अंडमान क्षेत्र। आठ वनस्पति क्षेत्र हैं भारत के प्रमुख। ठीक है, इसके बाद आइए देखते हैं अगला टॉपिक, भारत के प्रमुख वानिकी शोध संस्थान। यहाँ से प्रश्न पूछा ही पूछा जाता है एग्जाम में और याद रखना है आपको, इनको याद भी करना है। तो एक से दो बार आप वीडियो को देखेंगे याद हो जाएगा। एक बार आज देख लीजिए, फिर दो तीन दिन बाद थोड़ा सा स्पीड बढ़ाकर टू एक्स की स्पीड पर भी देख सकते हैं अगर आपको अच्छे से समझ में आए तो। तो उसमें आपको याद हो जाएंगी चीज़ें, दो से तीन बार आप चीज़ों को देखेंगे तो याद होने लगेंगी। सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये देहरादून में है, उत्तराखंड राज्य में आता है देहरादून में forest research institute. Arid forest research institute ये जोधपुर में है राजस्थान के। Institute of wood science and technology ये बेंगलुरु में है कर्नाटक के।
Rain forest research institute Jorhat में है, असम के। Institute of forest genetics and tree breeding Coimbatore में है, तमिलनाडु के। Centre of social forestry and eco rehabilitation ये प्रयागराज में है, जिसको पहले इलाहाबाद कहा जाता था, उत्तर प्रदेश के। हिमालय फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट ये हिमाचल प्रदेश के शिमला में है। Advance centre for biotechnology and mangrove forest ये हैदराबाद में है, तेलंगाना के। Tropical forestry research institute Madhya Pradesh के जबलपुर में है। Institute of forestry research and human resource development ये छिंदवाड़ा में है, मध्य प्रदेश के ही। इंस्टीट्यूट फॉर फॉरेस्ट प्रोडक्टिविटी ये रांची में है, झारखंड के। Indian plywood industry research and training institute ये बेंगलुरु में है, कर्नाटक के। Indian institute of forest management ये एग्जाम में एमपीपीएससी ये प्रश्न बहुत पूछता है, तो एमपी वाले इसको अच्छे से याद कर लें क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होता है। एक तो Indian institute of forest management Bhopal में है मध्य प्रदेश के, और फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून में उत्तराखंड के। जीबी पंत हिमालयी पर्यावरण एवं विकास संस्थान ये अल्मोड़ा में है, उत्तराखंड के अल्मोड़ा में, काफ़ी सुंदर जगह है। उस उष्णकटिबंधीय वनस्पति उद्यान और अनुसंधान संस्थान ये केरल के तिरुवनंतपुरम में है। तो ये हमने भारत के प्रमुख वानिकी शोध संस्थान देखे, ये महत्वपूर्ण था। एग्जाम में एक से दो प्रश्न इनसे पूछे जाते हैं। UP triple S C P T भी ऐसे प्रश्नों को पूछता है और M P P S C भी काफ़ी फैक्ट पूछता है, तो उसमें भी पूछे जाते हैं, और यू पी पी एस सी में जोड़ी मिलान में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हमने दो तीन टॉपिक पढ़े जो कि महत्वपूर्ण थे। आई होप जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा आपको और आप किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, आप किस राज्य से हैं या फिर आपके जो ज़िला है, ज़िला या शहर का नाम क्या है, इसको कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि हमको पता चले आप हमें कहाँ से देख रहे हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हमारे पेड बैचेस से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कीजिए या फिर स्क्रीन पर आपको तीन नंबर दिए गए इनमें से किसी पर भी कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं। R O R O Reexam के लिए हमारे पेड बैचेस चालू हो चुके हैं। U P P S C pre mains interview की कंप्लीट प्रिपरेशन UPPSC 2024 complete preparation का बैच शुरू हो चुका है, जिसमें complete study material, practice quiz, test series सब कुछ मिलेगा। यूपीपीएससी मेंस का भी बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसमें आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपको अच्छे से करवाई जाती है और आप अगर जो आपको जो गाइडेंस है वो बिल्कुल पर्सनल गाइडेंस दिया जाता है, आपके आंसर राइटिंग को अच्छे से चेक किया जाता है और जैसा कि एग्ज़ाम आपका होता है मेंस मुख्य परीक्षा जैसी होती है, बिल्कुल वैसे ही आपको प्रश्नों का जो प्रारूप है वो दिया जाता है और जो हमारे जो टीचर्स हैं, जो गाइडर्स हैं, वो ऑलरेडी सिलेक्टेड गाइडर्स हैं, तो उन उसका बेनिफिट आपको मिलता है। तो आप चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा देने वाले हैं तो। और जो मोर अपडेट है उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ही लीजिए क्योंकि सारे नोटिफिकेशन, सारी अपडेट आपको वहीं पर मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा।